प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से पूरे जोश जुनून चल रहा होगा। आज हम बात करने वाले हैं कोऑर्डिनेट में, यानी कि नियामक ज्यामिति में section formula की बात। देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, जो आपके एग्जाम में बार बार, चाहे रेलवे हो ssc हो, अधिकांश वाले क्वेश्चन को पूछ दिए जाते हैं और सारे विद्यार्थी इसको बनाना जानते हैं। लेकिन यह क्वेश्चन हमें बनना चाहिए दो से तीन सेकेंड में, लेकिन इसके लिए हम लोग अच्छा खासा वक्त बर्बाद कर लेते हैं। अतः पूरी कंसेप्ट को सीखने के लिए अंत तक आप बने रहेंगे ताकि सारी बात आप समझ सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसका पहले बेसिक क्वेश्चन से, फिर हम हाई लेवल का क्वेश्चन में आएंगे। यहां पे गौर करो, ये क्वेश्चन को पहले समझिए क्या कहता है कि उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करिए जो बिंदु फलना और चिलना को मिलाने वाले रेखाखंड को आंतरिक रूप से तीन अनुपात एक में बांटता है। यानी दो बिंदु दे चुका है, यहां पे कहता है कि माइनस चार और चार है ना, पहला बिंदु है, और दूसरा बिंदु कहता है कि चार जीरो है। और ये दोनों को मिलाने वाली रेखा मान लो कि ए है, जिसे, जिसे यहां पर कोई बिंदु जो है इसे तीन अनुपात एक में बांटता है। यह बिंदु को मान लो x और y, इसी का मान आपसे पूछा गया है। यानी वह बिंदु आपको बताना है जो इस रेखा को तीन अनुपात एक में बांटता है। रेखा मतलब ये दोनों बिंदु को मिलाने वाली रेखा। क्लियर है? बनाने का तरीका बहुत आसान है भैया। पहले वाला x दूसरे वाला y, पहला x दूसरा y, पहला x दूसरा y, सबको पता है नियामक में। अब यहां पे गौर करना, अगर आप x के मान निकाल रहे हैं तो x को पकड़ो, इधर से पकड़ना, x को पकड़ना और एगो छोड़ के अगला में गुना कर देना है। क्लियर है? तो क्या होगा, चार तिया बारह, अब प्लस कर देना भैया, इधर से आओगे x कौन है पहले वाला, तो इसे एगो छोड़ के अगला में गुना कर देना, तो माइनस चार गुना एक क्या हो जाएगा, माइनस चार। अब बटा में डाल दीजिएगा दोनों जो रेशियो है उसका योग तीन एक चार। अब इसको अगर हल करिएगा तो आपका आ जाएगा बारह में से चार गया आठ बटा चार, यानी कि दो, एक्स का मान निकल गया। अगर इसी प्रकार से हमें बाई का मान निकालना होता है, इसको हम मिटा देते हैं समझने के लिए, अगर हमें बाई का मान निकालना होता तो क्रिया बिल्कुल इसी प्रकार से हम करेंगे, यानी इधर बाई को पकड़ेंगे, इधर आएंगे एगो छोड़ के अगला में गुना कर देंगे, तो तीन गुना जीरो क्या हो जाएगा, जीरो, प्लस डाल देंगे। फिर इधर से आएंगे बाई को पकड़ेंगे, अगला में गुना कर देंगे, तो चार गुना एक कितना हो जाएगा, चार। अब बटा में दोनों रेशियो का योग है ना, यानी कि चार। अब इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक। अब देखिए आपका एक्स वाई का मान निकला या नहीं, तो कहेंगे हाँ सर बिल्कुल निकल गया। एक्स का मान आपका है दो, अब वाई का मान आपका निकला एक, यानी वह बिंदु कौन है भैया, दो एक है, दो एक है, यानी कि बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ऐसा रेलवे ssc बार बार पूछता है, ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चन भी लास्ट में हम करेंगे, अतः अंत तक जरूर देखिएगा क्वेश्चन को। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझने का प्रयास करते हैं। कहता है उस बिंदु का निर्देशांक हमको बताना है जो दो बिंदु यहाँ पे दे रखा है माइनस एक और नौ, तथा दूसरा बिंदु दे रखा है ग्यारह और एक, ग्यारह और एक। ये बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा मान लो कि ये है, जिसको इस रेखा को आंतरिक रूप से, आंतरिक रूप से तीन अनुपात एक में बांटता है। यानी इस बिंदु का निर्देशांक पता करना है जो इस रेखा को तीन अनुपात एक में बांटता है। मान लो ये बिंदु कौन है भैया, एक्स वाई है, यानी यही एक्स वाई का आपसे मान पूछा गया है। करना क्या है हम बता चुके हैं, है ना, पहला वाला एक्स, दूसरा वाई, एक्स वाई, क्लियर है। यहां से एक्स का मान निकाल रहे होते हैं तो पहले एक्स को चुनो, एक्स ये है ना, तो इसे एगो छोड़ के अगला में गुना कर देंगे तो ग्यारह तिया हो जाएगा तैतीस, प्लस डाल दीजिएगा, है ना, यहाँ पे एक्स का मान शुरू वाला ये है, है ना, तो एगो छोड़ के अगला में गुना, तो माइनस एक गुना एक करिएगा तो ये हो जाएगा माइनस एक, क्लियर है। दोनों को जोड़ के इसका अनुपात के योग से भाग दे दीजिएगा तो तीन एक चार। अब इसको आप देखेंगे तो आ जाएगा बत्तीस बटा चार यानी कि आठ, क्लियर है भाई यहां तक। अब यहां पर देखिए अगर बाई का नियामक निकालना है तो क्या करिएगा, तो एक्स वाला इसको थोड़ा सा हम समझने के लिए मिटा देते हैं ताकि आपको समझने में डिस्टर्बेंस ना हो। बाई का मान निकालना है तो दोनों ओर से बाई को आप चुनेंगे, दूसरा का बाई वाला मान होता है। चलो एगो छोड़ के अगला में गुना कर दीजिएगा तो तीन गुना एक क्या हो जाएगा तीन, प्लस दीजिएगा, फिर इधर आइए तो नौ गुना एक कितना हो जाएगा भैया नौ। अब बटा में क्या करिएगा, दोनों का योग, रेशियो का योग, रेशियो का योग कितना हो जाएगा चार, तो नौ दिन बारह बटा चार यानी कि तीन। अब आप ही बताओ क्या इस प्रश्न का आंसर आप नहीं दे लेंगे, तो कहेंगे हाँ सर बिल्कुल दे देंगे। एक्स वाई का मान कितना हो जाएगा, तो एक्स का मान हो गया आठ, अब वाई का मान हो गया तीन। यही आपका प्रश्न का जवाब हुआ, यानी आठ तीन। जहां पे भी देखो आठ तीन वहां पे टिकआउट मार दो, यानी कि सी ऑप्शन मेरा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की कहानी भी हम कर लेते हैं। ये क्वेश्चन को गौर से देखिए, ये क्वेश्चन बार बार रेलवे ssc में पूछा जाता है, हम लोग बहुत लेंदी प्रोसेस अपनाते हैं, लेकिन आज के बाद नहीं। यहां पे कहता है वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें रेखा फोर एक्स प्लस वाई बराबर तेरह इन दोनों बिंदुओं को जोड़ने वाले रेखाखंड को विभाजित करती है। यानी इसका कहने का मतलब है कि यहाँ पे दो बिंदु दे रखा है, पहला बिंदु है एक छह और दूसरा बिंदु है छह एक, और ये दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को, है ना, यह रेखा, यह रेखा, यह रेखा यानी कि फोर एक्स प्लस वाई, आई तेरह को इधर ले आवो तो माइनस तेरह बराबर जीरो किस अनुपात में विभाजित करता है। यह रेखा है ना, इस रेखा को किस अनुपात में विभाजित करता है। सपोज मान लो इसको एम एन कहते हो, तो आपसे मुख्य रूप से पूछा गया एम अनुपात एन क्या होगा, यानी इस रेखा को यह किस अनुपात में बांटता है। हमको कुछ भी मानने की आवश्यकता नहीं है, बस आप तरीका देखिए। यहाँ पे आपको एम अनुपात एन निकालना है, यही ना, एम अनुपात एन यानी कि एम बटा एन निकालना है। कुछ मत कीजिए आप, ये पहले वाला, पहले वाला से उठाइए, यानी पहले वाला मान सबको पता है, ये सबको पता है, ये एक एक्स का मान है छह, वाई का मान एक्स का वाई का होता है, तो पहले ए वाला मान इस समीकरण में पुट कर दीजिए और ऊपर में चलो एक्स के स्थान पे एक पुट करोगे तो चार गुना एक क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, है ना, प्लस है तो प्लस दे दीजिए।
यहाँ पे देखो y का मान छह पुट करोगे तो हो जाएगा छह माइनस का तेरह। क्लियर है भैया, हो गया। अब ये वाला मान पुट करके नीचे लिख दीजिए, क्या होगा, छह चौके चौबीस, ये वाला x का मान, ये वाला y का मान है, तो x का मान पुट करोगे तो छह चौके चौबीस, अब प्लस का हो जाएगा भैया एक, अब माइनस हो जाएगा तेरह, और इसके आगे अपने मन से माइनस लगा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, कुछ भी मानने की आवश्यकता नहीं है। अब यहां पे गौर करिए, आपका आंसर क्या निकलेगा, तो कहेगा बिल्कुल जी दस में से तेरह गया, ये आ गया माइनस तीन, और नीचे में आ गया चौबीस एक पच्चीस में से तेरह गया बारह, और इसके पहले भैया माइनस था तो माइनस माइनस आपका कैंसिल हो जाएगा, और तीन चौ बारह, एक अनुपात चार आपका आंसर आ जाएगा। यानी यानी m अनुपात n बराबर, यानी कि ये रेखा को ये बिंदु जो बांट रहा है उसका रेशियो क्या होगा, तो एक अनुपात चार होगा। ये एक होगा तो क्या होगा, चार होगा। गौर से समझिए, यहां पे आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछ सकता था, ये एक होगा तो क्या होगा, चार होगा। आपसे ये वाला मान भी पूछा जा सकता था कि एक्स वाई किस बिंदु पर विभाजित करेगा, है ना, तो ऐसे ऑप्शन से भी उसको तो हम बना लेते, लेकिन इसके बाद आप इसकी मदद से जो पहले बताया उसकी मदद से एक्स वाई का भी मान आप निकाल सकते थे। खैर माथा खराब हमको नहीं करना, एक एग्जांपल लेकर और समझना जो कि रेलवे में पूछा गया है। उन बिंदुओं का अनुपात आपसे पूछा गया है जो रेखा three x plus two y बराबर सत्रह, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को बांटती है, यानी जिस अनुपात में बांटती है वह अनुपात आपको बताना है। यह भी रेलवे में पूछा गया क्वेश्चन है दो बार। गौर से समझिए, यहाँ पे दो बिंदु दे रखा है दो पांच, दूसरा बिंदु दे रखा है पांच दो, दूसरा बिंदु दे रखा है पांच दो। ये दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा ये हुआ, इस रेखा को ये वाला रेखा यानी three x three x plus two y minus सत्रह बराबर जीरो, है ना, सत्रह को इधर ले आए हैं, ठीक है, माइनस सत्रह बराबर जीरो किस अनुपात में बांटता है, किस अनुपात में बांटता है, ये आपको अनुपात निकालना है। यानी ये दोनों का अनुपात क्या होगा ये आपको पता करना है। इन दोनों को बिंदु, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को यह रेखा किस अनुपात में बांटता है। मैंने बताया कुछ नहीं करना है आपको, एम अनुपात एन निकालना है तो शुरू हो जाइए आप, ठीक है। क्या शुरू होइएगा तो यहाँ पे एक्स वाला मान शुरू वाला होता है, ये वाई का मान होता है, ये वाला मान इस समीकरण में पुट कर दीजिए और ऊपर में लिख दीजिए। चलिए एक्स के स्थान पे दो रखेगा तो हो जाएगा छह, और प्लस वाई के स्थान पे पांच रखेगा तो हो जाएगा दस, और माइनस का हो जाएगा सत्रह। क्लियर है भाई। अब ये वाला मान पुट करके नीचे रख दीजिए, है ना, तो एक्स के स्थान पे अगर पांच रखोगे तो पांच तिया का पंद्रह, प्लस है तो प्लस दो दूनी चार और माइनस का सत्रह, आगे अपने मन से माइनस लगा देना है। अब इसको हल कर दीजिए, ये दोनों का रेशियो आपका निकल जाएगा। हल करिएगा तो आप कहिएगा कि 16 में से 17 गया माइनस एक, नीचे कहिएगा पंद्रह से उन्नीस में से 17 गया दो। अब क्या आप इसको हल कर सकते हैं? तो हाँ जी, माइनस माइनस कट जाएगा, यानी एक अनुपात दो आपका प्रश्न का जवाब हो जाएगा। क्लियर है भाई? एक अनुपात दो यानी कि एम अनुपात एन कितना होगा, तो हम कहेंगे एक अनुपात दो होगा, एक अनुपात दो होगा, यही आपका प्रश्न का जवाब होगा।
अगर आपसे प्रश्न पूछ दिया जाता कि ये बिंदु का नियामक क्या होगा, यानी किस बिंदु पर यह इसको बांटेगा या काटेगा, तो कुछ नहीं करना, इसको बनाने का कई तरीका हो जाता है। फिर ऑप्शन से भी हम बना लेते हैं, ऑप्शन में मान रख कर देखते हैं समीकरण को जो संतुष्ट करता है वही आपका आंसर हो जाता है। या फिर पहले जो तरीका मैंने बताया उस तरीका से भी इसको हल कर सकते थे, क्योंकि ये निकल गया है, इससे इसमें गुना, इससे इसमें गुना करके आप निकाल सकते हैं। ठीक है भैया, तो हमें लगता है ये बात आपको समझ में आया होगा, और अगर बढ़िया लगा होगा क्लास तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। लाइक तो आपको करना ही करना है, और अगर ज़्यादा बढ़िया लगा है ना तो अपने दोस्तों को भी बताया करिए, तथा जो विद्यार्थी चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन का बटन भी दबा लीजिए ताकि मेरा नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो ठीक है दोस्तों, इस प्रकार के वीडियो के लिए मिलते हैं कल शाम छह बजे। जब तक खुश रहिए, मंगल रहिए। Okay, bye bye.